Hello friends, welcome to swing trade. Friends, आज की वीडियो में हम बात करेंगे सिम्फनी कंपनी के बारे में डिस्कशन करेंगे। कंपनी का पूरा फंडामेंटल एनालिसिस करेंगे, इस बेस पे टेक्निकल एनालिसिस भी करेंगे और हमें अभी ये स्टॉक में क्या करना चाहिए, अभी होल्डिंग हम बढ़ा सकते हैं या तो फिर आपके होल्डिंग में है तो ये स्टॉक को होल्ड करके चल सकते हैं और कितना दिन में आपको क्या टारगेट मिल सकता है उसके बारे में भी बात करेंगे, ठीक है। और फ्रेश नया एंट्री लेके चल सकते हैं कि नहीं उसके बारे में भी फ्रेंड्स बात करेंगे, ठीक है। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबको जरूर एक बार बताना चाहूँगा, अगर इस चैनल पर आप नया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके साथ में अगर आपके पास में कोई भी स्टॉक का होल्डिंग है, ठीक है, उस स्टॉक में आपको अभी क्या करना है, अभी मार्केट का सिनेरियो में जैसे करेक्शन चल रहा है, आपका मन में वही सवाल होगा कि स्टॉक में से हमें सेल करके निकल जाना चाहिए ऐसा सिचुएशन पे, ठीक है। अगर ऐसा आपका मन में सवाल है तो वो स्टॉक का रिलेटेड वीडियो जरूर आप चेकआउट कर लीजिए, तो आपको बढ़िया सा एक नॉलेज मिल सकता है कहाँ तक आपको रुकना चाहिए अगर आप swingtrading में उस स्टॉक में एंट्री लिए हैं, ठीक है फ्रेंड्स। और अगर आप कुछ ज़्यादा कुछ मतलब टेक्निकल एनालिसिस वगैरह अगर आप सीखना सीखना चाहते हैं, आप ज़रूर ये प्लेलिस्ट विजिट कर सकते हैं। प्लेलिस्ट में एक अलग-अलग प्लेलिस्ट बनाया हुआ है, यहाँ पे पोर्टफोलियो वाला प्लेलिस्ट है, यहाँ पे swingtrade का भी प्लेलिस्ट है, यहाँ पे आपका बेसिक जो जानकारी चाहिए जो कि पैटर्न कैंडल स्टिक चार्ट पैटर्न कैसे हम चेक करते हैं, कैसे मूविंग एवरेज चेक करते हैं, ये सारे वीडियो आपको यहाँ से मिल जाएगा, ठीक है। जो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में आपको जरूर मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में भी आप चेकआउट कर सकते हैं फ्रेंड्स। अभी जो बात करेंगे सिम्फनी कंपनी के बारे में, इसका प्रोडक्ट पोर्टफोलियो क्या है एक बार जरूर हम देख लेते हैं। जो कि कंपनी सिम्फनी कंपनी ये कमर्शियल में भी है और हाउस होल्ड सेगमेंट में भी है। अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे हाउस होल्ड जो कूलर, कूलर बनता है, ये कूलर में भी इनका सेगमेंट है, जो कि हम बहुत डिमांड है, जो कि सिम्फनी का नाम बहुत एक बहुत बड़ा ब्रांड है। ये सारे कूलर्स हम अपना घर में भी यूज करते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। अगर हम देखेंगे कमर्शियली कूलर के बारे में तो यहाँ पे भी एक बार देख लीजिए, जो कि मार्केट लीडर है सिम्फनी कंपनी। इसमें कमर्शियली कूलर भी यहाँ पे अवेलेबल है, ये सप्लाई करते हैं। उसके बाद में अगर आप देखेंगे ये मैन्युफैक्चरिंग यहाँ पे इंडस्ट्रियल एयर कूलर भी मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। यहाँ पे देखिए इंडस्ट्रियल मैन्युफैक्चरिंग कूलर भी है। तो इसी बेसिस पर अगर हम देखेंगे कंपनी का एक बढ़िया सा एक कंपनी का अगर हम यहाँ पे देखेंगे 73% का होल्डिंग है। कंपनी का मार्केट कैप देख लीजिए 7066 करोड़ का कंपनी का मार्केट कैप है। अभी भी कंपनी का स्टॉक जो स्टॉक जो ट्रेडिंग हो रहा है 56 पी पे स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है। आरओसी देख लीजिए यहाँ पे 16 आरओसी पे है। प्रमोटर प्लेज भी जीरो है और डेट कंपनी के ऊपर कितना है 0.31% डेट है, ठीक। तो इस हिसाब से कंपनी का अगर हम देखेंगे ऑल टाइम हाई के अगर देखेंगे बात करेंगे तो यहाँ पे 2213 के पास में ऑल टाइम हाई है। अभी जो करंट मार्केट लेवल पे चल रहा है प्राइस अभी चल रहा है 1010 पे चल रहा है, मतलब बिल्कुल 50% से एबव का डिस्काउंट है।
अगर कंपनी की बात करेंगे, यहाँ पे कंपनी का जो शुरुआत हुआ था 1988 में हुआ था और अहमदाबाद इंडिया में स्टार्ट हुआ था, ठीक है। तो इस हिसाब से कंपनी का यहाँ पे largest air cooler cooler manufacturing in the world और 97 परसेंटेज जो रेवेन्यू आता है sales of air cooler, cooler से इनका रेवेन्यू आता है यहाँ पे 97 परसेंटेज का। और कंपनी का अगर हम क्वार्टरली रिजल्ट की बात करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे सितंबर, लास्ट सितंबर में क्वार्टर में देखिए, यहाँ पे सितंबर 2021 को 220 करोड़ का सेल्स हुआ था, जो कि लास्ट सितंबर को यहाँ पे 191 करोड़ का सेल्स हुआ था। तो सेल्स में थोड़ा सा इंक्रीज हुआ है, जो राइज हुआ है। तो अगर हम यहाँ पे देखेंगे क्वार्टर ऑन क्वार्टर की बात करेंगे तो यहाँ पे गिरावट जरूर देखने को नजर आ रहा है। तो इसी से हिसाब से अगर हम देखेंगे नेट प्रॉफिट की बात करेंगे, लास्ट सितंबर में यहाँ पे 16 करोड़ का यहाँ पे प्रॉफिट था। अभी का सितंबर में अगर यहाँ पे देखेंगे 30 करोड़ का प्रॉफिट है। प्रॉफिट में बहुत बढ़िया से ग्रोथ हुआ है। अगर हम लास्ट चार क्वार्टर का भी बात करेंगे, यहाँ पे लास्ट चार क्वार्टर में 125 करोड़ का प्रॉफिट है, जो कि सेल्स यहाँ पे 1005 करोड़ का सेल्स है। तो सेल्स भी बढ़िया से सेल्स हुआ है। अगर हम देखेंगे यहाँ पे रिजर्व की बात करेंगे, रिजर्व देखिए आज को 10 साल पहले यहाँ पे 79 करोड़ का रिजर्व था, अभी रिजर्व में तो बहुत बढ़िया सा ग्रोइंग हुआ है, 750 करोड़ का रिजर्व हो चुका है। अगर हम बोरोइंग की बात करेंगे, बोरोइंग ओनली 240 करोड़ का बोरोइंग भी है, ठीक है। वो इतना बड़ा, इतना ज़्यादा बोरोइंग नहीं है क्योंकि 240 करोड़ का ओनली बोरोइंग है रिजर्व के हिसाब से। लेकिन अगर हम प्रमोटर की होल्डिंग की बात करेंगे, प्रमोटर का एक बहुत बढ़िया सा होल्डिंग है, जो कि 73% का प्रमोटर के पास में अभी भी होल्डिंग है। जहाँ पे हम एफआई के बारे में बात करेंगे, एफआई का भी होल्डिंग है स्टॉक में, जो कि एक स्मॉल कैप स्टॉक होने के बावजूद में भी यहाँ पे भी एफआई का होल्डिंग है, 4.25% का होल्डिंग है। ये एक बहुत बढ़िया सा साइन है। अगर हम यहाँ पे देखते हैं डीआई के पास में 9.4% का होल्डिंग भी है। अगर हम पब्लिक के पास में बात करेंगे, पब्लिक के पास में यहाँ पे 13% है। तो यहाँ पे ये, ये जो 1.2 और यहाँ पे 1.72 अगर हम देख लेंगे, इसको अगर हम माइनस कर देंगे तो यहाँ पे 10% का होल्डिंग पब्लिक के, रिटेल पब्लिक के पास में है फ्रेंड्स, ठीक है। अगर इसी हिसाब से अगर हम जाके एक बार चार्ट पैटर्न देखेंगे, यहाँ पे देखिए स्टॉक का अगर हम यहाँ पे वीकली चार्ट पैटर्न देखेंगे फ्रेंड्स, ये एक बहुत बड़ा Multibagger स्टॉक है। ये स्टॉक में हमें बिल्कुल भी कोई डाउट भी नहीं है, ठीक है। अगर हम वन वीक का चार्ट पैटर्न देखेंगे, यहाँ पे देखिए स्टॉक का प्राइस क्या था 2011 में, ये स्टॉक ट्रेडिंग, ट्रेडिंग हो रहा था 127 पे। 127 से लेके स्टॉक कहाँ तक गया था एक बार देख लीजिए। यहाँ पे 2018 जन में अगर हम चेक करेंगे, यहाँ पे 2200 का लेवल तक जा चुका था। तो मतलब स्टॉक में कितना परसेंटेज का रिटर्न दिया था एक बार चेक कीजिए।
जो कि सेवनटीन एक्स रिटर्न दे चुका था, सत्रह गुना रिटर्न दे चुका था और कितना साल में? ओनली सात साल में। तो एक स्टॉक एक Multibagger स्टॉक है, ठीक है। अगर हम देखेंगे इसी बेसिस पे स्टॉक में कितना परसेंटेज का करेक्शन हो चुका है, वो भी वो भी हमें एक ज़रूर चेक करना चाहिए कि स्टॉक में कितना परसेंटेज का करेक्शन हो चुका है और इसका बॉटम क्या है। अगर हम लेंगे तो कौन सा टारगेट तक हम बिल्कुल एक्सपेक्ट कर सकते हैं, उसके बारे में भी हम बात करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, वीडियो में आखिर तक जरूर बने रहिए, मैं आपको कुछ पॉइंट भी बताने की कोशिश करूंगा ये वीडियो में, ठीक है। तो आपको क्या करना चाहिए और कौन सा लेवल तक लेके जाना चाहिए और आपको लॉन्ग टर्म होल्डिंग में लेना चाहिए या swingtrade के लिए लेना चाहिए, आप वीडियो में बने रहिए। तो यहाँ पे देखिए, ये स्टॉक में एक 56% का करेक्शन पे अभी ये स्टॉक चल रहा है, ठीक है। ये हर किसी के मन में रहेगा कि सवाल कि ये स्टॉक में इतना बड़ा करेक्शन हो चुका है तो अभी क्या करना चाहिए, स्टॉक को सेल करके निकल जाए क्या? क्योंकि जहाँ पे इतना बड़ा सा करेक्शन हुआ है 2018 से लेके अभी तक का कितना साल हो चुका है, 3-4 साल हो चुका है, फिर भी स्टॉक अभी कंसोलिडेशन में चल रहा है। यहाँ पे अभी अगर हम देखते हैं ये जो लेवल है आज को यहाँ पे 2015 में इसी लेवल पे ही स्टॉक चल रहा था, जो मतलब अभी देखिए यहाँ पे 2014 से लेके अभी तक का 7 ईयर हो चुका है। 7 ईयर में स्टॉक में कुछ भी रिटर्न नहीं मिला है। 7 साल में अगर कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट हुआ है उसका जीरो रिटर्न है, उसको बिल्कुल भी रिटर्न नहीं मिला है। लेकिन अभी हमें क्या करना चाहिए फ्रेंड्स, अगर हम इस हिसाब से अगर हम वीकली चार्ट पैटर्न में देख रहे हैं तो यहाँ पे इसका जो सपोर्ट जोन है यही एक सपोर्ट जोन है, ठीक है। ये जो इसका एक वन डे का भी चार्ट पैटर्न पे अभी देख लेते हैं फ्रेंड्स। ये देखिए स्टॉक का यहाँ पे एक सपोर्ट था, ये सपोर्ट बिल्कुल ब्रेक कर चुका है। अगर हम बात करेंगे ये सपोर्ट के बारे में, स्टॉक ऑलरेडी ये सपोर्ट ब्रेक कर चुका है, ठीक है। यहाँ पे 200 डे मूविंग एवरेज जो यहाँ पे, यहाँ पे 200 डे मूविंग एवरेज जो है ब्लैक कलर का लाइन है और 100 डे का मूविंग एवरेज यहाँ पे रेड कलर का लाइन है। अगर हम आरएसआई की बात करेंगे, स्टॉक का आरएसआई अभी देखिए कितना पे चल रहा है, आरएसआई अभी 53 पे चल रहा है, ठीक है। तो अभी अगर हम देखते हैं यहाँ पे स्टॉक का सपोर्ट, यहाँ पे 1031 पे स्टॉक का सपोर्ट था, वो सपोर्ट को बिल्कुल ब्रेक कर चुका है। उसके बाद में यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जब यहाँ पे 100 डे का मूविंग एवरेज को ब्रेक किया, इमीडिएटली स्टॉक कोलैप्स हो गया, यहाँ पे नीचे आ चुका था, ठीक है, जो कि 901 के लेवल पे आ चुका था। लेकिन ये बहुत बड़ा सपोर्ट भी था। अगर स्टॉक में सपोर्ट की बात करेंगे, यहाँ पे एक बहुत बड़ा सपोर्ट भी था, ये सपोर्ट को लेकिन स्टॉक ने ब्रेक नहीं कर पाया, ठीक है, यहाँ पे संभल गया। स्टॉक संभलने के बाद में यहाँ पे बुलिश कैंडल बना है, यहाँ पे 3-4 बुलिश कैंडल बनने के बाद में स्टॉक में रिवर्सल आ चुका है।
अगर फिर भी इस लेवल पे आपको एंट्री लेना है फ्रेंड्स, आप एंट्री लेके चल सकते हैं, इमीडिएटली आप एंट्री लेके चल सकते हैं। आपका जो टारगेट रहेगा फ्रेंड्स, ये टारगेट तक आप जरूर ये स्टॉक को होल्ड करना चाहिए। मेरे हिसाब से ये स्टॉक में अभी अगर पोजीशन बना के चलेंगे तो आपको इमीडिएटली जो लेवल मिलेगा फ्रेंड्स, ये लेवल इमीडिएटली आपको मिल सकता है। देखिए स्टॉक में यहाँ पे टू थ्री टाइम्स, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक बार रेजिस्टेंस फेस किया है स्टॉक में, अगर आप देखेंगे यहाँ पे एक बार रेजिस्टेंस फेस किया है, उसके बाद में यहाँ पे भी एक बार रेजिस्टेंस फेस किया है, ठीक है। आपको ये स्टॉक को लेके चल सकते हैं 1400 तक का रेंज के लिए। अगर आप 1400 रेंज के लिए लेके चलते हैं, आपको कितना परसेंटेज का प्रॉफिट मिलता है वो जरूरी हमें देखना है। हमारा रिस्क क्या है और रिवॉर्ड के वो के वो भी एक बार ज़रूर हमें चेक करना जरूरी है, क्योंकि हम जहाँ पे कोई भी स्टॉक में पोजीशन बना रहे हैं हमें रिवॉर्ड कितना मिलेगा और रिस्क भी उसके पीछे कितना है। देखिए यहाँ पे एक थर्टी नाइन परसेंटेज का आपको गेन मिल सकता है। और जहाँ पे हम यहाँ पे रिस्क की बात करेंगे, यहाँ पे स्टॉक का जो सपोर्ट है फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर सपोर्ट तक का हम रिस्क की बात करेंगे, यहाँ पे टेन परसेंटेज का रिस्क भी है, ठीक है। तो मतलब रिस्क रिवार्ड रेशियो जो हुआ आपका वन इज टू फोर, ठीक है। तो इस हिसाब से आप इस स्टॉक में आपको फोर्टी परसेंटेज का रिटर्न मिल सकता है। यहाँ पे अगर स्टॉक करेक्शन जा सकता है तो टेन परसेंटेज का करेक्शन भी आ सकता है, ये भी हमें बिल्कुल ध्यान में रखना पड़ेगा, ठीक है। कोई भी स्टॉक में आप इमीडिएटली पोजीशन बना सकते बना रहे हैं तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि स्टॉक नीचे फॉल नहीं होगा, क्योंकि काफ़ी सारा फ्रेंड्स का सवाल भी मैं देखता हूँ कि सर हमने तो टेस्टी वाइट को बाई कर लिया, उसके बावजूद भी करेक्शन हो गया। इससे कोई ज़रूरी थोड़ी है कि हमने बाई कर लिया उसके बाद में स्टॉक फॉल नहीं होगा। मैं भी तो ऐसा बहुत सारे स्टॉक में भी एंट्री करके अभी भी होल्डिंग मेरा है, जहाँ पे टेन परसेंट ट्वेंटी परसेंट नेगेटिव में मैं मुझे अभी दिख रहा है, तो रेड में दिख रहा है, तो मुझे क्या करना है, वो स्टॉक को होल्ड ही करना है फ्रेंड्स। जब stock market में आपको गेन लेना है तो stock market में आपको होल्डिंग भी वो एक आदत होना चाहिए। जब होल्डिंग करके रख सकते हैं, रेड में देख सकते हैं स्टॉक को, तो आप गेन भी ले सकते हैं, आपको परेशान नहीं होना है। कोई से अच्छा स्टॉक में अगर पोजीशन बनाते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है, सिम्फनी कोई प्रॉब्लम कंपनी नहीं है, बहुत बड़ा सा ग्रुप है, ठीक है, और काफी पुराना अच्छा सा भी ट्रैक रिकॉर्ड है स्टॉक का। अगर आप देखेंगे Multibagger रिटर्न दिया है फ्रेंड, देखिए दस साल अगर कोई स्टॉक में होल्ड किया ना, ट्वेंटी फोर परसेंटेज का गेन मिल रहा है, ट्वेंटी फोर परसेंट सी का रिटर्न मिल रहा है। और ये स्टॉक तो Multibagger रिटर्न दिया है फ्रेंड्स, करोड़पति बना चुका है। जिन्होंने ये स्टॉक में एंट्री करके काफी सालों से यहाँ पे अगर बाय करके रखे होंगे, उनको सोचो उनके पास में क्या पोर्टफोलियो में ग्रो हुआ होगा। अड़सठ पैसे का स्टॉक है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे 2005 में अड़सठ पैसे का स्टॉक था, अभी थाउजेंड रुपीज के पास में ट्रेडिंग हो रहा है। तो मतलब सोचिए टू थाउजेंड एक्स रिटर्न मिल चुका है ये स्टॉक में।
तो ऐसा स्टॉक में आपको डर नहीं लगेगा, क्योंकि ऐसा इसमें आप बढ़िया सा आपको swingtrade में मुझे ऐसा लग रहा है स्टॉक में आपको सिक्स मंथ्स में फोर्टी परसेंट का गेन मिल सकता है, सिक्स टू एट मंथ्स में। अगर फिर भी फ्रेंड्स अगर ये स्टॉक में हमें एक साल भी लग जाए कोई बुरा नहीं है फ्रेंड्स, क्योंकि फोर्टी परसेंटेज का गेन मिल रहा है। एक साल में फोर्टी परसेंटेज का अगर गेन मिलता है, हमारा पोर्टफोलियो ढाई साल में डबल होता है, ठीक है। तो इस हिसाब से आप इसको लेके चल सकते हैं। आपको जो पहला टारगेट रहेगा यहाँ पे चौदह सौ तक टारगेट तक लेके चल सकते हैं, जो कि फोर्टी परसेंट का गेन है। अगर ये स्टॉक को अगर आप ये लेवल तक लेके भी चलेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है फ्रेंड्स, अच्छा सा स्टॉक है। ऑल टाइम हाई तक अगर लेके चलते हैं तो भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि ऑल टाइम हाई की जब बात कर रहे हैं, ऑल टाइम हाई बाईस सौ का लेवल है। बाईस सौ का लेवल तक अगर स्टॉक में लेके चलते हैं आपको कितना परसेंटेज का गेन मिलेगा वो भी जरूर देख लीजिए फ्रेंड्स, क्योंकि काफ़ी दिन से कंसोलिडेशन हो रहा है, ठीक है। स्टॉक कितना दिन से कंसोलिडेशन हो रहा है वो भी सोच के चलिए। देखिए अगर ऑल टाइम हाई तक अगर आप इस स्टॉक में पोजीशन बना के चलते हैं आपको 140 टू 140 सॉरी 140 परसेंट का प्रॉफिट मिल सकता है, 140 परसेंटेज का प्रॉफिट मिल सकता है फ्रेंड्स। ऐसा नहीं कि प्रॉफिट आपको एक साल में मिल जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी मैं दावा नहीं कर रहा हूँ। ये स्टॉक में अगर इतना परसेंटेज का आपको प्रॉफिट चाहिए, ऐसा हो सकता है आपको टू इयर्स होल्ड करना पड़ जाए, ठीक है। अगर टू इयर्स होल्ड कर सकते हैं स्टॉक में तो आप बिल्कुल बिंदास आप पोजीशन बना के चल सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। आपको एक वन फिफ्टी परसेंटेज का प्रॉफिट भी जरूर मिल सकता है। अच्छा सा स्टॉक है। अगर आप सेफली अगर गेन चाहते हैं तो मैं तो आपको ये रिकमेंड करूंगा, आप फोर्टी परसेंट का गेन लेके निकल जाइए, तो आपको फोर्टी परसेंटेज का गेन भी जरूर मिल सकता है, जो कि six six to eight months में मिल सकता है। फ्रेंड्स अगर कोई अपर लेवल पे बाइंग करके रखे हुए ये स्टॉक को सेल मत कीजिए, बहुत बढ़िया स्टॉक है, फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग स्टॉक है, वो लेवल आपको जरूर दिखा सकता है, ठीक है। मैं आपको यही रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, ठीक। लेकिन कोई भी पोजीशन बना रहे हैं, कोई भी स्टॉक में पोजीशन बना रहे हैं, आप खुद का एनालिसिस के बेस पे पोजीशन बनाइए और स्टॉक में इन्वेस्टमेंट आपका मैक्सिमम फाइव परसेंटेज का होल्डिंग होना चाहिए कोई भी स्टॉक में, ठीक है। और फाइव परसेंटेज से ज़्यादा होल्डिंग मत रखिए, तो फिर कभी भी कोई स्टॉक में फिर फंस सकते हैं। ऐसा ज़रूरी नहीं कि स्टॉक में हमने पोजीशन बना लिया तो इमीडिएटली उस स्टॉक में गेन आ जाएगा, हमें होल्डिंग कैपेसिटी भी होना चाहिए फ्रेंड्स, ठीक है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पे नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।